आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Students, the question is select the figure that will come next in the following series. हमें एक series दी गई है एक फिगर की, हमें बताना है कि नेक्स्ट फिगर यहाँ पे कौन सी आएगी इस जगह पे। तो इस बॉक्स में हमें बताना है कि हम कह सकते हैं कि इस सीरीज में हमें बताना है कि इस जगह पे कौन सी फिगर आएगी दिए गए चार ऑप्शंस में से। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि एक स्क्वायर दिया गया है, उसके अंदर एक लाइन और एक एरो दिया गया है बाहर की साइड को। अगेन एक लाइन और एक एरो बाहर, बाहर एक एरो, अंदर एक लाइन दी गई है, सो ऑन। तो हमें यहाँ पे बताना है कि कौन सा फिगर आएगा। सबसे पहले हम एरो को देखते हैं। एरो था सबसे पहले इस पोजीशन पे, then ये 90 डिग्री टर्न होता है, इस पोजीशन पे आता है। 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज हुआ, एरो हुआ 90 डिग्री। उसके बाद इस पोजीशन से 45 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज इस पोजीशन पे आ गया। Then इस पोजीशन से अगेन 90 डिग्री हुआ एंटी क्लॉकवाइज, अगेन इस पोजीशन पे आ गया। अब ये 90 एंड 45, 90 एंड 45 की सीरीज में चल रहा है हमारा एरो। पहले 90, फिर 45, फिर 90, फिर 45। इट मीन्स अब ये 90 डिग्री टर्न होगा एंटी क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज 45 से अब ये 90 होगा। इट मीन्स अब एरो इस पोजीशन पे आ जाएगा, तो एक स्क्वायर एरो आ जाएगा अब इस पोजीशन पे। अब बात करते हैं इस लाइन की, डॉटेड लाइन की। डॉटेड लाइन जो है ये है पहले इस पोजीशन पे, then ये 45 डिग्री क्लॉकवाइज डायरेक्शन में गई तो इस पोजीशन पे आ गई। अब 90 डिग्री क्लॉकवाइज डायरेक्शन पे गई तो इस पोजीशन पे आ गई। उसके बाद फिर 45, फिर 90, अब ये जाएगी 45 डिग्री क्लॉकवाइज। तो जो हमारी डॉटेड लाइन है ये जा रही है क्लॉकवाइज। यहां से 90 गई थी, अब इसका मतलब अब ये जाएगी 45, तो इस मीन्स हमारी ये डॉटेड लाइन इस पोजीशन पे आ जाएगी। तो हम ये देखते हैं कि ये जो फिगर है ये है फिगर ऑप्शन बी में, तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।